नमस्ते दोस्तों, Zaika विथ Anjali में आपका स्वागत है। मैं लेकर आई हूँ दो प्रकार की वरियाँ की रेसिपी। हम बनाएँगे अमृतसरी वड़ी और मिक्स दाल वड़ी। गर्मियों के मौसम में आप इसे आसानी से बना सकते हैं। अगर घर में सब्ज़ियाँ ना हो तो इन बड़ियों की सब्ज़ी का मज़ा आप ले सकते चलिए हम लोग सबसे पहले अमृतसरी बड़ी बनाते हैं, जिसके लिए हमने 250 ग्राम उड़द दाल लेंगे, जिसे हमने चार से पाँच घंटे फूलने के लिए रख दिया है। आप चाहे तो रात को भिगो दें और सुबह में इसे पीस कर बना सकते हैं। इसे पीसने के लिए हम मिक्सी का जार लेंगे और अपनी सारी दाल इसमें डाल लेंगे। इस दाल को आप जितना कम से कम पानी डालकर आप पीसें। देखिए हमने दाल पीस लिया है। इसे हमने जैसे जैसे ज़रूरत पड़ा हम थोड़ी थोड़ी पानी डालकर पीस लिए। देखिए कितना अच्छे ढंग से पीस कर तैयार है। इसे हम थोड़ी देर रेस्ट करने देंगे, जब तक हम बड़ी में डालने के लिए मसाले तैयार कर लेंगे। देखिए यहाँ पे हमने कुछ मसाले निकाल कर रखे हैं। यहाँ पे हमने तीन से चार लाल मिर्च लिए हैं। यहाँ पर हम सौंफ लेंगे एक चम्मच एक चम्मच जीरा लेंगे, आधी चम्मच काली मिर्च लेंगे, साबुत साबुत धनिया दो चम्मच लेंगे और थोड़ी सी कसूरी मेथी लेंगे। दो से तीन पत्ते तेज़पत्ता का लेंगे। सारे मसाले को हम रोस्ट करेंगे, जिसके लिए हमने एक पैन को गैस के फ्लेम ऑन कर रख दिया है। इन मसालों को हमें दो से तीन मिनट रोस्ट करना है और उसके बाद हम इन मसालों को किसी बर्तन में निकाल लेंगे। गैस का फ्लेम ऑफ़ कर देंगे और गर्म पैन में ही हम सौंफ, जीरा और कसूरी मेथी को गर्म कर लेंगे। हम मिक्सी के जार लेंगे, जिसमें हम अपनी लाल मिर्च डालेंगे, तेज़पत्ता को डालेंगे और इसमें हमने जो रोस्ट किया था धनिया और काली मिर्च वो डालेंगे। इसे हमें बारीक नहीं पीसना है, बस दरदरा हमें पीसना है। देखिए इस ढंग का हमारे मसाले होने चाहिए। और हम अपनी पिसी हुई दाल लेंगे, जिसमें हमने जो दरदरा कूटा था मसाला वो डालेंगे।
और इसमें हमने जो रोस्ट करके रखा था जीरा, सौंफ और कसूरी मेथी, वो भी हम इसमें डाल देंगे। इसमें हम एक चौथाई चम्मच अदरक का पाउडर डाल रहे हैं। आप चाहें तो अदरक को घिस कर भी डाल सकते हैं। हम दो तीन चुटकी हींग का डालेंगे। स्वादानुसार नमक डालेंगे। आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। अगर आप तीखा ज़्यादा पसंद करते हैं तो और भी डाल सकते हैं। सारे मसाले को पीसी हुई उड़द की दाल में हम मिक्स कर देंगे। इसे अच्छे ढंग से हमें मिक्स कर देना है। मिक्स दाल की बड़ियाँ बनाने के लिए हमने यहाँ तीन तरह की दाल ली है। चना की दाल, जिसे हमने चार घंटे पानी में भिगो कर रखा है। सारे दाल को हमने चार घंटा भिगो कर रखा है। और यहाँ पर हमने सौ ग्राम मसूर की दाल ली है और चार से पाँच चम्मच हमने उड़द की ली है। हमने सारी दाल को अच्छे ढंग से धो कर लिया है। हम सभी दाल को एक ही बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। हम इस दाल को पीस लेंगे। हम दाल को पीसने के लिए मिक्सी का जार लेंगे, जिसमें हम अपनी दाल डालेंगे। इसमें आप थोड़ा थोड़ा पानी डालकर ही पीसें, ज़्यादा पानी एक बार में मत डालें। देखिए, हमने सारी दाल को पीसकर तैयार कर लिया है। इसे हमें बारीक पेस्ट नहीं करना, इसे थोड़ा दरदरा ही रखना है। हम पीसी हुई दाल में दो से तीन चुटकी हींग का डालेंगे और एक चम्मच हम साबुत जीरा डालेंगे और एक चम्मच अजवाइन डालेंगे। अब इन्हें हम मिक्स कर देंगे। मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, हमारे चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन का बटन प्रेस कर दें और मेरी वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। हमने पीसी हुई दाल को अच्छे ढंग से मिक्स कर लिया है। चलिए अब हम बड़ियाँ बनाएँगे, जिसके लिए हमने एक प्लास्टिक का शीट लिया है, जिस पर हम बड़ियाँ बनाएँगे। ये मिक्स दाल की बड़ियाँ हैं, जिसे हम छोटी छोटी बड़ियाँ ही बनाएँगे। इसी तरह हम सारी बड़ियाँ को बनाकर तैयार कर लेंगे। देखिए हमारी सारी बड़ियाँ बनकर तैयार है। अब हम अमृतसरी बड़ी बना लेंगे। उड़द की दाल थोड़ी चिपचिपी होती है, जिसके लिए आप हाथ में थोड़ा पानी लगाकर इसे बनाएं। आप इसी तरह सारी बड़ियाँ को बनाकर तैयार कर लें।
इन वरियों को आप तेज़ धूप में सुखाकर तैयार कर लें। चलिए हम दो दिन बाद मिलेंगे। देखिए दो दिन में हमारी वरियाँ कितने अच्छे ढंग से सूख चुकी है। मिक्स दाल की वरियाँ तकरीबन एक दिन में सूख कर तैयार हो गई थी, क्योंकि वो छोटी छोटी बनती है। और अमृतसरी बड़ी बनने में दो दिन लग गए थे, क्योंकि इसका साइज़ थोड़ा बड़ा होता है। इसे मैं तोड़कर दिखाती हूँ कितने अच्छे ढंग से बरियाँ सूख चुकी है। मिक्स दाल बरियाँ भी देखिए कितने अच्छे ढंग से सूख कर तैयार हो चुकी है। इन बरियों से बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनकर तैयार होती है। आप अमृतसरी बड़ी और मिक्स दाल की बड़ी घर पर ज़रूर बनाएँ।